नमस्कार, rajasthan tak में आपका स्वागत है। rajasthan tak ने नया विशेष कार्यक्रम शुरू किया है विधानसभा चौपाल, जिसके तहत हम जानेंगे कि विधानसभा के अंदर जो सरकार है उसने क्या क्या काम किए, यहाँ के जो स्थानीय विधायक हैं उन्होंने क्या काम किए, धरातल स्तर पर क्या क्या काम हुए हैं, उनके लिए यहाँ पर हम मौजूद हैं। राजनीतिक सत्ता पक्ष के लोगों के बीच, किसानों के बीच, व्यापारियों के सभी वर्ग के लोग यहाँ मौजूद हैं। इनसे जानेंगे कि विधानसभा Hanumangarh में किस तरह के कार्यक्रम जो का, काम हुए हैं, नहीं हुए हैं, सरकार ने यहाँ पर क्या काम करवाए हैं, उनसे जानेंगे। हाँ जी, आप बताएं सबसे पहले कि जो Hanumangarh विधानसभा है इसको लेकर आपका क्या नज़रिया है, कितने काम हुए हैं, क्या क्या काम नहीं हुए हैं?
मेरे ख्याल से Hanumangarh विधानसभा का जो क्षेत्र है इसका विकास भाजपा से जुड़ा हुआ है। वर्षों पहले कोई पिछली सदी में लगभग ब्रज प्रकाश जी, स्वर्गीय ब्रज प्रकाश जी गोयल कांग्रेस के यहाँ से जीते थे और मंत्री बने थे। उन्होंने कुछ काम निश्चित रूप से काम करवाए थे और उसके बाद लगातार उन्नीस सौ तिरानवे बहत्तर से लेकर के तिरानवे के बीच का जो पीरियड था, Hanumangarh विधानसभा का क्षेत्र विकास के नाम से अछूता था और विकास क्या होता है ये हमको पता नहीं था। जब से भाजपा सरकार, भाजपा के विधायक यहाँ आने लगे हैं, तब से यहाँ विकास की गंगा बही है। हमने हर क्षेत्र में काम कराया, चाहे वो पेयजल की समस्या हो, सड़क की समस्या हो, शिक्षा की समस्या हो, स्कूल। यहाँ ये कभी दो टेन प्लस टू स्कूल होते थे, हमारे टाइम में आकर के गांव गांव में हर पंचायत स्तर पर टेन प्लस टू स्कूल खुलवाया। अब इसके बाद इस बार जो कांग्रेस आई है, इन्होंने थोड़ा काम करने का प्रयास किया, लेकिन पहुंच नहीं पाए, उस ऊंचाई को नहीं छू पाए जो जिनको छू के हम छोड़ गए। इसलिए मेरा निवेदन ये है कि Hanumangarh विधानसभा में विकास नाम की कोई चीज़ नहीं है। विकास तो तभी होगा जब भारतीय जनता पार्टी का यहाँ विधायक जीतेगा और हमारी सरकार बनेगी।
नहीं, ऐसे क्या काम थे इस बार जो नहीं करवा पाए, क्या उम्मीदें थी लोगों को जो उम्मीदें पूरी नहीं हुई?
अब मैं लंबे टाइम पर तो नहीं जाता, विधानसभा की बात करता हूँ तो बहुत से काम थे। जैसे हमारे यहाँ पिचानवे में आकर के, छियानवे में आकर के हमने पेयजल की जो योजना बनाई थी, जितनी टंकियाँ हम बना गए थे, उसके बाद आठ में आकर के जब हमारी वसुंधरा जी मैडम सरकार बनी, तेरह में आके हमने ही कुछ इसमें प्रयास किए। इसके अलावा कांग्रेस ने कभी, क्योंकि जनसंख्या बहुत बुरी तरह से बढ़ चुकी, ये Hanumangarh एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें लघु भारत आप इसको कह सकते हैं, हर इलाके के, हर क्षेत्र के, हर प्रदेश के लोग यहाँ विराजमान हैं। इसलिए जनसंख्या बड़ी तेज़ी से बढ़ रही है और उस बढ़ी हुई जनसंख्या को पेयजल की सप्लाई भी ये पूरी नहीं कर पा रहे हैं। मुख्य बात तो जो जहाँ पाइपें छोड़ गए थे वहाँ पाइपें पड़ी हैं, छोटी मोटी ले आए, कभी सौ फुट बिछा दी, कभी पचास फुट बिछा दी। पानी के ओवर हेड टैंक बनने चाहिए ताकि पानी की समस्या हल रहे।
हम जो ट्रांसफार्मर लगा गए थे सप्लाई के लिए, वही ट्रांसफार्मर चल रहे हैं। उसके अलावा कनेक्शन बहुत बढ़ गए, वर्कलोड बहुत बढ़ गया, ए सी आ गए और आ गए। तो कहने का मतलब जो मूलभूत सुविधाएं हैं उनका इन्होंने विकास नहीं।
मूलभूत सुविधाओं से वंचित है, जैसा कि इन्होंने कहा कि हनुमानगढ़ अभी अछूता है विकास के नज़रिए से देखें तो। आप बताएं क्या मानते हैं हनुमानगढ़ विधानसभा के विशेष तर बात करें अपने, तो क्या काम ऐसे हैं जो नहीं हुए हैं और क्या उम्मीदें थी जो पूरी नहीं हुई हैं?
सबसे पहले तो जब हमारी गवर्नमेंट थी भारतीय जनता पार्टी की, आदरणीय डॉक्टर राम प्रताप जी ने दो सौ बयासी करोड़ रुपए की लागत से पेयजल की योजना लेके आए। उस योजना को इन्होंने आते ही बंद कर दिया और उसके उस, उनकी उसकी डिग्गियाँ तक खुदी पड़ी है और उस पैसे को इन्होंने कहाँ लगाया हम कुछ नहीं बता सकते। दूसरा, आप खुद देख रहे हो जो तारों का जाल है, कोई नया नया कुछ नहीं किया, जैसा था वैसा का वैसा ही है। इनके अशोक गहलोत जी मुख्यमंत्री जी गत थोड़े दिनों पहले यहाँ आए थे, उन्होंने ये कहा कि स्पिनिंग मिल को हम चलवाएंगे, आनन फानन में कागज़ मंगवाए और मंगवाए। बड़ी उम्मीद थी सब जनों को कि भाई घोषणा इस बजट के अंदर इसकी घोषणा होगी, चालू होगी ये स्पिनिंग मिल, चाहे किसी भी तरीके से होती, वो भी नहीं किया। और हनुमानगढ़ सीमावर्ती क्षेत्र का एक जिला है, यहाँ पे हमारे अगर हम यहाँ से आगे निकलें चूरू, झुंझुनू, नागौर, वहाँ जाएं और यहाँ डीजल पेट्रोल हमारा महंगा है। हम लोगों हम लोगों ने इन अभी जब आए थे अशोक गहलोत जी, तो यहाँ की जो पेट्रोल एसोसिएशन है, डीजल पेट्रोल पंप की एसोसिएशन, वो भी मिली और उन्होंने पूरा आश्वस्त किया कि बिल्कुल हनुमानगढ़ के अंदर जो दो रुपये तीन रुपये लीटर महंगा जो डीजल मिल रहा है अन्य जिलों की बनस्पत, उसको कोई इनका ट्रांसपोर्टेशन का कोई सिस्टम है उसके तहत है वो, उसको मैं सही करूंगा, वैट में कमी करेंगे। केंद्र सरकार ने वैट में कमी कर दी, इन्होंने कोई केंद्र कोई कमी नहीं की। इस वजह से हनुमानगढ़ के अंदर मैं तो यही कहता हूँ, कोई विकास नाम की हनुमानगढ़ के अंदर कोई जो भारतीय जनता पार्टी ने किया था वही है विकास है।
निश्चित तौर पे सबसे बड़ी बात बता दूं आपको कि जो भाजपा के पूर्व जल संसाधन मंत्री थे डॉक्टर राम प्रताप, उनके प्रयासों से दो सौ बयासी करोड़ की परियोजना आई थी, जल परियोजना, जिससे के चलते आम लोगों को स्वच्छ जल मिलना था। और जैसे ही सरकार पलटी और इन्होंने उस परियोजना को बंद कर दिया, जिसके चलते इनमें आक्रोश है और वो योजना ठप पड़ी है, डिग्गियाँ भी खुदी हुई है, लेकिन उस योजना का कोई धनी धोरी नहीं है। मामला कोर्ट के अंदर भी जा चुका है, लेकिन अभी तक कोई प्रयास नहीं किए गए हैं सरकार द्वारा। और सबसे बड़ी बात जो है, हनुमानगढ़ की स्पिनिंग मिल का मुद्दा जो कि बहुत छाया रहा था, भाजपा काल में वो बंद हुई थी और जब सरकार कांग्रेस की सत्ता में आने से पहले उन्होंने वादे किए थे कि स्पिनिंग मिल को शुरू किया जाएगा, लेकिन आज तक वो स्पिनिंग मिल शुरू नहीं हुई है। और इस बजट में भी लोगों को उम्मीदें थी कि स्पिनिंग मिल का मुद्दा उठकर आएगा और उसे शुरू करवाने के प्रयास करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। आपसे पूछना चाहूँगा, कुछ यहाँ सत्ता पक्ष के लोग भी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे भी बात कर लेते हैं। आप बताइए सोनी जी, जिस तरह से Hanumangarh विधानसभा की बात करें तो यहाँ क्या काम सरकार ने करवाए हैं आपकी सरकार ने और क्या काम नहीं हुए हैं?
पहले तो मैं इस बजट के लिए हमारे Rajasthan के मुख्यमंत्री जी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं, जो कि Hanumangarh में शिक्षा शिक्षा के क्षेत्र में जो कार्य किया है। साबुआना टीबी में संस्कृत महाविद्यालय, पल्लू में राजकीय महाविद्यालय, पीलीबंगा में राजकीय कन्या महाविद्यालय, नोहर में I T I college, polytechnic college में नॉन इंजीनियरिंग, ये कोई हाँ हनुमान ये Hanumangarh
Soni ji ये बात सही है, मैं Hanumangarh विधानसभा की बात कर रहा हूँ। Hanumangarh विधानसभा जो कांग्रेस ने वादा किया था स्पिनिंग मिल का मुद्दा,
हाँ स्पिनिंग मिल के लिए जो उन्होंने कहा है आपने देखा नहीं, उन्होंने अपने उसमें लिखा है कि सुदृढ़ उन औद्योगिक क्षेत्रों को सुदृढ़ करेंगे। ये मैं दिखा दूँ, मेरे पास कॉपी पड़ी है इस चीज़ की।
तो ये घोषणा ही कर देते कि स्पिनिंग मिल जो बंद पड़ी है उसे शुरू कर रहे हैं,
हाँ, सुदृढ़ लिख दिया उसमें, सुदृढ़ करेंगे उनको।
तो क्या उम्मीद है ये Hanumangarh की?
हाँ उम्मीद बिल्कुल बिल्कुल हमें पूर्ण आशा है कि गहलोत जी हमारी सबकी Hanumangarh की मांग ये पूरी करेंगे।
हम्म
और आज ये नौरंगदेसर को उप तहसील बनाया है और भी कई योजनाएं जो दी हमारे को, खाड़े पक्के करने की जो योजनाएं दी है, चार सौ पैंसठ करोड़ रुपए को छोटी बात थोड़ा है।
हम्म
आज तक इतना आज तक इतना हमारे Hanumangarh को नहीं मिला जितना माननीय अशोक गहलोत जी ने हमारे को दिया है।
विकास कार्यों की बात करें Hanumangarh में किस तरह के विकास कार्य हुए हैं और कुछ
आज शहर की देख लो, शहर की देख लो, हर जगह हर गली में हर चौराहे पे देखने को लग रहा है भी हम Hanumangarh शहर में है। आप इधर पीलीबंगा से आ जाओ, किसान पार्क आएगा आपको।
पहले गांव था।
क्यों गांव क्यों नहीं देखो, विकास जो पार्क बनाए हैं, शहर की सड़कें बनी है, कहीं कोई कमी आप बताओ। आज इधर आ जाओ आप, ओवरब्रिज के नीचे साइड में पुल देखो, अठारह बीघा में पुल आज तक नहीं बन पाया जो उन्होंने बनाया है। ये कांग्रेस पार्टी की देन में ही है, ये कांग्रेस पार्टी ने बनाया है।
और क्या कुछ ऐसी बातें रही है कि उन्हें भी पूरा किया जाना चाहिए था?
आज स्पिनिंग मिल की जो मांग है वो हमें उम्मीद है कि ये पूर्ण रूप चालू होगी।
तो इनका कहना है कि Hanumangarh शहर अब शहर सा लगने लगा है, जिला लगने लगा है। पहले ये जब भाजपा सरकार थी तो शायद ये गांव था, लेकिन आज हालात सुधरे हैं। किसान भी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। आप बताएं जी, क्या कहना चाहेंगे?
किसानों को निराश किया है, बिल्कुल निराश किया है।
निराश किए?
ये जो अपना क्षेत्र है, Hanumangarh की बात करें, Hanumangarh क्षेत्र अन्न का या धान का कटोरा कहा जाता है, जिसको राइस बेल्ट की घोषणा के लिए काफ़ी समय से प्रयास कर रहे हैं, इसमें कुछ नहीं किया। और जो लाइनें हैं बिजली की, वो जो पूर्ववर्ती भाजपा सरकार की जो थी उन्हीं में ज़्यादा कनेक्शन आए, उन्हीं जो एल टी जो लाइनें थी उन्हीं को ग्यारह हज़ार की लाइनों में शिफ्ट कर दिया। वो रोज़ की फॉल्ट होती है, तीन तीन दिन लाइट नहीं आती। और किसान को सर्दी नहीं लगती क्या? रात को दो बजे लाइट दे रहे हो।
अभी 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 बजट में दो हज़ार यूनिट फ्री की बात कही है।
कभी किसान को लाइट फ्री कर दी, फ्री करने से कुछ नहीं होगा, किसान को सक्षम बनाओ।
किसानों को तो फ्री कर दी बिजली।
किसान एक एन जी टी का जो सबसे बड़ा मामला आ रहा है, कभी अपना यहाँ पे सबसे ज़्यादा धान होता है, तो जो पराली का प्रबंधन के लिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट की बहुत बढ़िया एक स्कीम है जिसके अंदर पंजाब और हरियाणा है, Rajasthan को उसमें शामिल करने के लिए कलेक्टर साहब को, अधिकारियों को यहाँ पे सबको तीन से चार बार वो हम लोग वो दे चुके हैं, लेकिन एक अनुशंसा तक किसानों के लिए नहीं कर सकते। हाँ, दंड जरूर लगा देते हैं। ये जो ड्रोन ये जो इन्होंने वो किया है कि उस सर्वे के लिए किसान की जब पराली जलाता है तब तो उनकी फ़ोटो आ जाती है, और वही ड्रोन या इनका जो सिस्टम है वो सिस्टम जो फसल ख़राब होती है, अभी जो मौसम की मार जो हुई है हमारे क्षेत्र के अंदर, उसके ऊपर उनकी वो सर्वे नहीं आती। वो वहाँ धुआं तो वहाँ तक दिल्ली तक पहुँच जाता है हमारे वाला। और जो जैविक किसान है उनके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने इतनी ज़बरदस्त जो सुविधाएं दी है, और अपना Hanumangarh जो पंजाब से लगता हुआ है, कभी वो कह रहे हैं कि जहर मुक्त करने के लिए, जहर मुक्त किसानों के लिए निराशा हाथ लगी है, कोई कुछ नहीं किया इनको।
तो किसानों के हाथ निराशा लगी, जैसे कि उन्होंने कहा कि एन जी टी का मामला जो है ये Rajasthan को नहीं जोड़ा गया, पंजाब और हरियाणा जिस तरह से जुड़े हुए हैं, तो अगर क्योंकि Hanumangarh जो है कृषि प्रधान जिला है और धान का कटोरा भी कहा जाता है, राइस बेल्ट करने की मांग भी काफ़ी लंबे समय से चल रही थी लेकिन पूरी नहीं हो रही है, किसान भी निराश नजर आ रहे हैं। आप बताएं जी, क्या मानते हैं Hanumangarh विधानसभा की विशेषकर बात करें तो किन मुद्दों को लेकर आप निराश हैं, किन मुद्दों को लेकर आप उत्साहित हैं?
देखिए, Hanumangarh विधानसभा में प्रमुख मुद्दा चुनाव के समय दो हज़ार अठारह के चुनाव में स्पिनिंग मिल का मेन मुद्दा था और निश्चित तौर पे कहीं ना कहीं हम लोगों से कमी रही, उस वजह से स्पिनिंग मिल बंद हुई और भारतीय जनता पार्टी को इस बात का खामियाजा भी भुगतना पड़ा। हम लोग चुनाव भी हारे। कांग्रेस का प्रमुख मुद्दा था कि वो स्पिनिंग मिल चालू करेंगे। इन्होंने स्पिनिंग मिल पिछले चार साल से इन्होंने स्पिनिंग मिल की तरफ ध्यान नहीं दिया। इनको चालू, इनका प्रमुख मुद्दा था कि हम इसको आते ही, हमारी सरकार बनते ही इसको चालू करेंगे। सिर्फ इन्होंने जो काम किया है वो एक ही किया है कि जो हमारे एक महत्वपूर्ण योजना हमारे दोनों शहरों के लिए और चार पांच गाँवों के लिए चौबीस घंटे जो शुद्ध पेयजल की योजना थी, जिसमें चालीस पचास करोड़ के लगभग रुपए लग भी चुके थे, उस पैसे का वेस्टेज किया, उस योजना को बंद की, यहाँ से ऑफिस को बंद कर दिया, यहाँ से शिफ्ट करके ऑफिस को गंगानगर भेज दिया। इसके अलावा गंगानगर रोड पे जो हमारे टाइम में ओवरब्रिज स्वीकृत था, इसको इन्होंने बंद करके कन्वर्ट करके उसको अंडरपास बना दिया। इससे हमारी धान मंडी और जो इंडस्ट्रियल एरिया है वो एक तरह से आप यूँ कहो कहोगे कि बंद सा हो गया है। और निश्चित तौर पे जो गंगानगर की साइड जाएंगे हम लोग तो अंडरपास के अंदर हम चाहे आप कितना ही बड़ा या कितना ही ऊंचा अंडरपास बना दो, बरसात के सीज़न में निश्चित तौर पे उसमें कहीं ना कहीं परेशानी रहती है। ओवरब्रिज ओवरब्रिज होगा, अंडरपास अंडरपास रहेगा। इसके साथ साथ जो हमारे यहाँ किसानों के लिए पक्के खालों की जो स्कीम थी वो इन्होंने बंद कर दी। अब लास्ट में अब इस टाइम इन्होंने कोई घोषणा की है तो ये तो हम सबको पता है कि चुनावी साल है, चुनावी साल में बजट किस तरह से उसकी घोषणा होती है और उसका इम्प्लीमेंटेशन किस तरह से होता है। हमेशा इस पूरे पिछले पूरे चार साल में युवाओं के साथ जो बेहद खिलवाड़ हुआ है, पेपर लीक, और हमें कल समझ में आया जब इनका बजट लीक हो सकता है तो पेपर लीक होना तो कोई बड़ी बात नहीं है। बजट बहुत ही कॉन्फिडेंशियल एक डॉक्यूमेंट होता है। जब आप पिछले साल का बजट पढ़ रहे हो और अधिकारी आप आके आपको बता रहा है कि नहीं साहब आठ मिनट तक आपने पढ़ लिया, गलत पढ़ लिया, तो निश्चित तौर पे ये बहुत बड़ी गफलत है। और जो पेपर लीक मामला है वो तो फिर आप ही समझ ही सकते हो भी पेपर लीक क्यों हो रहे हैं।
निश्चित तौर पे इन्होंने कहा कि जिस तरह से पेपर लीक होते हैं उसके बजट भी लीक हो गया, तो ऐसे में अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि सरकार कितनी गंभीर है आम लोगों के लिए। और जिस तरह से इन्होंने अब बजट में घोषणाएं की है, उनका कहना है कि चुनावी घोषणाएं हैं और धरातल पर इनका कुछ नहीं होने वाला है। जो कि इन्होंने मुद्दे बताए, जिस तरह से अंडरब्रिज का मुद्दा हो या दूसरे और कोई मुद्दे हो, इनको निराशा हाथ लगी है। और आपसे जानना चाहूँगा कि मैं किस तरह से देखते हैं Hanumangarh विधानसभा का कार्यकाल।
सर मैं एक वैसे तो सोशल वर्कर हूँ और जब से मेरी समझ हुई है जनप्रतिनिधि किसे कहते हैं, उन्नीस सौ नब्बे में मेरे को वोट का अधिकार लगभग मिला था, तिहत्तर का बर्थ है मेरा।
हम्म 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 हम्म
तो डॉक्टर साहब जो हमारे राम प्रताप है उनको विकास दूत कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? उन्होंने बताया कि उनको विकास दूत क्यों कहा जाता है, उन्होंने विकास कराया। और मैं समझता हूँ जनप्रतिनिधि का काम यही है, सरकार बीजेपी या कांग्रेस की किसी की आती है उसका काम ये है कि वो विकास करवाए, शहर का करवाए, राज, राज्य का करवाए।
हुआ क्या नहीं हुआ विकास, ये बताएं आप, विकास हुआ है या नहीं हुआ?
सर विकास हुआ है, पहले भी हुआ है, अब भी हो रहा है, लगातार हो रहा है, हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है सर, उसमें कहीं कोई शंका नहीं है
अच्छा, हो रहा है। तो कुछ ऐसी डिमांड जो पूरी होनी चाहिए थी नहीं हुई है।
सर। डिमांडें ऐसी चलती रहेगी, सरकारें आएगी जाएगी, लेकिन जनता की जब तक सुनवाई नहीं होगी तो खामियाजा जनता को भुगतना पड़ेगा।
हम्म तो Hanumangarh विधानसभा में सुनवाई हो रही है नहीं हो रही है बताइए?
अभी मैं आप सर हो रही है बिल्कुल। मैं एक, एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ भी, मैंने बताया ना आपको, मैं राष्ट्र ध्वज तिरंगा फहराता हूँ डेली और लगभग बारह सौ अट्ठाईस ध्वज मैंने फहरा दी है और आज तक मेरे को किसी ने नोक नहीं किया, चाहे वो बीजेपी वाले हो चाहे वो कांग्रेस वाले, मेरे को नोक नहीं किया किसी ने, फिर सबको पता है।
हाँ। हम्म हम्म अच्छा अच्छा। नहीं, आप क्या नो करवाना चाहते थे आप ये?
और सर राष्ट्र ध्वज गौरव का विषय है, बारह सौ अट्ठाईस ध्वजारोहण हो गए।
हम्म हम्म हम्म
हमारे पुराने मंत्री जी, नए मंत्री जी, एम एल ए साहब, वो उनके नींद नहीं खुल रही। जो हमारे वर्तमान विधायक है उनके तो नींद नहीं खुलती। पुराने बिल्कुल किया साहब, कितनी बार प्रयास किया मैंने, आते हैं सुनते हैं देखते हैं, राष्ट्रगान गाते हैं और चले जाते हैं।
हम्म प्रयास किया आपने खुलवाने का? क्या बोले?
और हमारे जो पुराने मंत्री जी हैं उन्होंने बिल्कुल मेरे को अप्रोच भी किया, सपोर्ट भी कर रहे हैं। और जो हमारे एम पी साहब है फुल सपोर्ट कर रहे हैं उस मुहिम की। और ये जो अपने आप में एक अनोखी मुहिम है साहब, ये शहर के अंदर, देश के अंदर।
निश्चित तौर पे इन, इन्होंने जो मुहिम चला रखी है ध्वजारोहण की।
अच्छा, मैं एक और सर चीज़ आपको बताऊंगा उसके अंदर, हमारे गहलोत जी ने भी, मेरे को नहीं पता क्या प्लानिंग, किस लेवल की मैनेजमेंट ये लोग होती है और क्या इनकी प्लानिंग होती है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ हाँ।
मुख्यमंत्री जी ने जो सरकार ने घोषणा की सरकारी स्कूलों में गणवेश देंगे, उन्होंने दी ड्रेसेज।
हम्म हम्म
सेशन समाप्त होने के और उन्होंने ड्रेसेज अब बांटनी चालू की है।
और मेरी ये समझ में आ रहा अभी उन्होंने घोषणा, मतलब उनका प्रचार नहीं हो रहा, बैकफुट पे हमारे जो मुख्य, देखो मुख्यमंत्री सबके हैं, चाहे वसुंधरा जी तो वो भी हमारी थी और गहलोत जी है वो भी हमारे मुख्यमंत्री, लेकिन वो अपनी इन योजनाओं का प्रचार नहीं कर पाते, सोए हुए हैं। उन्होंने बांट रखे हैं, राज्य मंत्री बना रखे हैं, दर्जा प्राप्त मंत्री बना रखे हैं, कोई प्रचार नहीं है, किसी लेवल का प्रचार नहीं है। कम से कम आज भी आप देख रहे हो क्या स्थिति है, भाजपा की टीम बहुत आगे है साहब उनसे, बहुत आगे।
भाजपा की टीम आगे है। जो गहलोत सरकार की जो योजनाएं हैं उनका प्रचार सही ढंग से नहीं हो पाया है, इसके चलते हुए योजनाएं जो है इम्प्लीमेंट नहीं हुई है। और भी लोग मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। आप बताएं, क्या लगता है आपको जो हनुमानगढ़ विधानसभा है किन कामों में पिछड़ रही है, क्या काम करवाए गए हैं?
मैं सबसे पहले माननीय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी का बहुत आभार व्यक्त करता हूं। उन्होंने आम जन के लिए जनहितकारी बजट पेश किया है। पिछले चार साल में उन्होंने जो बजट पेश किया है उसके अंदर सत्तर परसेंट बजट में उन्होंने इम्प्लीमेंट किया है। हनुमानगढ़ विधानसभा की बात करें तो हनुमानगढ़ विधानसभा में शिक्षा के क्षेत्र के अंदर agriculture college, nursing college, medical college, कन्या कॉलेज और तहसील के गांव तक, तहसीलों तक भी कॉलेज खुले हैं। हर सिर्फ एक टेक्निकल कॉलेज को छोड़कर बाकी शिक्षा के क्षेत्र के अंदर इस विधानसभा, इस विधायक काल के अंदर सारे काम हुए हैं, जिससे युवा वर्ग को, गरीब वर्ग को आज पढ़ा शिक्षा के क्षेत्र में कोई परेशानी नहीं हो रही है। और विनोद जी के काल में गणेश राजीव बंसल हमारे चेयरमैन हैं, कांग्रेस का बोर्ड है और इस बोर्ड के अंदर हनुमानगढ़ के अंदर विकास कार्यों की अलग जगह हुई है। चारों तरफ सड़कें हैं, सड़कों को चौड़ाई की गई है, नालियाँ हैं, सब तरीके से आम जन को पूछ सकते हो भी यहाँ विकास कहाँ तक, किस लेवल तक हुआ है। और इस काल में बहुत अच्छा काम हो रहा है। अब बात स्पिनिंग मिल की आप कर रहे थे इससे, अभी बजट पर चर्चा हो रही है, सात दिन चर्चा चलेगी, उसमें हो सकता है, हमें उम्मीद है अभी भी माननीय अशोक गहलोत जी से भी वो उस मैटर पर भी कुछ न कुछ हमें आशा है, उस आशा को पूरा करेंगे।
आशा जरूर है कि पूरा करेंगे, क्योंकि बजट कार्यकाल है जो सात दिनों का है, उन्हें उम्मीद है कि जो स्पिनिंग मिल का मुद्दा था वो पूरा हो जाएगा। आप बताएं जी, क्या मानते हैं हनुमानगढ़ को लेकर क्या काम हुए, क्या नहीं हुए?
हनुमानगढ़ में जो बीजेपी और कांग्रेस के शासन की तुलना करते हैं तो देखने में ऐसा लगता है कि बीजेपी के शासन में हनुमानगढ़ को ज़्यादा मिला, कांग्रेस के शासन में कम मिला। बीजेपी के शासन में देखते हैं तो हनुमानगढ़ को चारों तरफ से, जैसे टाउन शहर को आप लें तो इसको बाईपास मिले। जैसे शहर में आने के लिए एक समस्या थी, शहर के अंदर आते थे तो काफ़ी ट्रैफिक जाम होता था। आज यहाँ एस आर एम स्कूल के पास से शहर में एंट्री कर सकते हैं, उधर बाईपास से एंट्री कर सकते हैं। ये सब बीजेपी सरकार की देन है। कांग्रेस की सरकार में तुलनात्मक रूप से देखें तो ऐसा कुछ भी हमें देखने को नहीं।
तुलनात्मक रूप से इन्होंने कहा कि बीजेपी सरकार के अंदर हनुमानगढ़ को खासा फ़ायदा हुआ, योजनाएं आई थी, विकास हुआ था, लेकिन कांग्रेस का अपना मत है कि इस काल के अंदर काफ़ी काम हुए हैं। हालांकि हनुमानगढ़ की बात करें तो यहाँ जो पार्कों के निर्माण हुए हैं, सड़कों के हुए हैं, बहुत विकास कार्य हुए हैं, लेकिन भाजपा ने कहा कि भाजपा कार्यकाल के अंदर ही ज़्यादा विकास हुए थे। आप बताएं जी, क्या मानते हैं हनुमानगढ़ में कितने काम हुए हैं अब?
हनुमानगढ़ में बहुत काम हुए हैं, गणेश राज के बंसल में चेयरमैन के नाम से बहुत काम हुए हैं। आज डिस्ट्रिक्ट पार्क देख लो, स्कूल के अंदर हिंदी मीडियम स्कूल थे, इंग्लिश मीडियम के स्कूल आ गए, हर गरीब बच्चा अमीर बच्चा उसी के अंदर पढ़ रहा है। बहुत बढ़िया विकास हुआ है, बिजली फ्री की है गहलोत सरकार ने, और कितना विकास किया है, विकास तो भरपूर हुआ है। हाँ।
तो इनका कहना है कि विकास बहुत हुआ है हनुमानगढ़ के अंदर, जिस तरह से गणेश राज बंसल यहाँ के चेयरमैन हैं, उन्होंने विकास कार्य बहुत करवाए हैं। आपसे पूछना चाहूँगा कि आप क्या मानते हैं कि विधानसभा हनुमानगढ़ को लेकर किन मुद्दों को लेकर जो यहाँ विकास कार्य हुए हैं, नहीं हुए?
दरअसल क्या है, अभी जो बजट प्रस्तुत किया गया है उसमें हमारे हनुमानगढ़ को मिला है नशा मुक्ति केंद्र। अच्छा ये होता कि हमारे जो बेरोजगार है उन बच्चों के लिए रोजगार के कोई संसाधन, स्पिनिंग मिल को चालू करना और हमारे जो किसान साथी है उनके नवाचार के लिए कुछ ऐसा ऐसा प्रोजेक्ट तैयार करना, ये सारे अच्छे से अच्छे काम होते तो बहुत अच्छी शुरुआत होती। क्योंकि विकास की जो बात है वो उन्नीस सौ तिरानवे में माननीय डॉक्टर राम प्रताप जी के द्वारा शुरू की गई थी, चाहे जिला बनाने की बात हो और चाहे और जितने भी एग्रीकल्चर से और नहरी सिस्टम से आज तक जितने भी विकास की बात की गई है वो भारतीय जनता पार्टी द्वारा की गई है। और इस सरकार में मैं तो यही कहूँगा कि विधायकों को खरीद फरोख्त करने के लिए हज़ारों करोड़ों रुपए इस सरकार ने बहा दिए और सरकार चालीस दिन तक जैसलमेर के फाइव स्टार होटलों में पड़ी रही। क्या आज हमारा फर्ज ये बनता है कि हमारा विधायक वहाँ चालीस दिन तक फाइव स्टार होटलों में रहे, जनता कामों के लिए तरसे? इसलिए मैं तो इनको यही कहूँगा कि लाइन पे आ जाओ, जनता सुधार देगी।
जनता सब जानती है, पब्लिक सब जानती है, अगर इन्होंने विकास कार्य नहीं किए तो जनता सुधार देगी, जैसा इन्होंने कहा। कि आपसे पूछना चाहूँगा, क्या मानते हैं हनुमानगढ़ विधानसभा को लेकर क्या रुख है आपका?
हनुमानगढ़ विधानसभा में कांग्रेस की सरकार जिस प्रकार आई और जिस प्रकार उन्होंने घोषणा की, हनुमानगढ़ को कुछ नहीं मिला। हनुमानगढ़ के माननीय मंत्री जिन्होंने एग्रीकल्चर कॉलेज खुलवाने की घोषणा की, एग्रीकल्चर कॉलेज जो खुलवाया वो उसमें ना तो कोई व्यवस्था है। महात्मा गांधी जो इंग्लिश मीडियम स्कूल खुलवाए उसमें भी कोई व्यवस्था नहीं है। दूसरी पानी की पानी की व्यवस्था हनुमानगढ़ विधानसभा में इतनी बुरी है कि लाइन पार का जो क्षेत्र है उसमें पानी के लिए रात को जागना पड़ता है। और रूपनगर का क्षेत्र है उसमें खारा पानी, फ्लोराइड का पानी जो दे रहे हैं उससे घुटनों का दर्द, अनेक दिक्कतें हो रही है। और दूसरी बात भी, यहाँ जो बिजली थी, बिजली की इन्होंने कहा कि बिजली के बिल हमने कम कर दिए, परंतु बिजली रहती ही नहीं है। जो भाजपा राज में जो बिजली रहती थी वो अब इतना इतना लंबा कट, सुबह जब ए, सुबह लाइट की आवश्यकता होती है उस समय, और शाम को जब गृहिणियों को आवश्यकता होती है उस समय बिजली का कट लगा दिया जाता है। और अगर यही व्यवस्था रही तो कांग्रेस के लिए आने वाले दिनों में मुश्किलें होंगी।
जिस तरह इन्होंने कहा कि हनुमानगढ़ के अंदर विशेषकर जो पानी की हो, बिजली की हो, काफ़ी समस्या है और आने वाले समय में इनको सबक सिखाया जाएगा, कांग्रेस पार्टी को हटाया जाएगा। पारिक जी, आपसे पूछना चाहूँगा, विधानसभा हनुमानगढ़, विशेषकर हनुमानगढ़ की बात करें अपने, तो क्या ऐसे कार्य हैं जो अभी अछूते हैं और क्या ऐसे कार्य हैं जो हुए हैं?
सबसे पहले तो आप हनुमानगढ़ विधानसभा के जब विकास की बात कर रहे हैं तो हनुमानगढ़ को जिला बनाने से लेकर, चाहे वो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना से बनने वाली सड़कों का जाल हो, चाहे वो नहरी क्षेत्र का काम हो किसानों के लिए, खेती और किसानी के लिए, चाहे वो युवाओं के लिए शिक्षा के क्षेत्र के काम हो, चाहे वो आज मेडिकल कॉलेज अगर हनुमानगढ़ में बन रहा है तो वो हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की वजह से बन रहा है।
कांग्रेस का कोई हाथ नहीं इसमें।
कांग्रेस का जो इतना ही हाथ है इसमें कि जो एक राज्य के हिसाब से जो एक कुछ परसेंटेज जो होता है वो हर राज्य सरकार को लगाना पड़ता है, चाहे कोई भी सरकार हो। और जहाँ तक माननीय मुख्यमंत्री जी केंद्र की योजनाओं का उनको मॉडिफाइड करके अपनी योजना बनाकर जो पेश कर रहे हैं, चाहे वो उज्ज्वला योजना हो, चाहे वो आयुष्मान भारत के निमित्त चिरंजीवी योजना को मॉडिफाइड करके और अपनी योजना बनाकर जो ये काम कर रहे हैं, तो ये सारा खेल जनता जानती है। दूसरी, मैं हनुमानगढ़ विधानसभा की जब आप बात कर रहे हैं तो मैं हनुमानगढ़ विधानसभा की अगर बात करूं तो आज हनुमानगढ़ का प्रशासन, हनुमानगढ़ का शासन, हमारे एम एल ए साहब मेरे को नहीं पता अपने निजी कारणों से या स्वास्थ्य कारणों से कहाँ है, लेकिन यहाँ का प्रशासन, यहाँ की सरकार जो हनुमानगढ़ विधानसभा में अधिकारी मनमानी कर रहे हैं, कहीं कोई सुनवाई नहीं है। और सबसे बड़ी बात, जो खाद्य सुरक्षा के अंदर जो डिजर्व करने वाले लोग थे, जिनको गेहूं मिलना चाहिए था, वो पोर्टल भी सरकार की तरफ से बंद है, जिसका एक सबसे बड़ा नुकसान इनको हो रहा है, आम जनता को हो रहा है, गरीब लोगों को हो रहा है। दूसरी बात, थाने तहसील का हाल आपको पता है, कितने कितने बड़े कांड, एक बड़े जो संस्थान है, जो मनोरंजन का संस्थान था जिसको वाटर पार्क के नाम पर, वहाँ कितनी बड़ी घटना हो जाती है और कहाँ कहाँ पर कब्जे हो रहे हैं, कहाँ पर गोलियाँ चल रही है, कहाँ पर कानून व्यवस्था नाम की कोई चीज़ नहीं, व्यापारियों को, डॉक्टर्स को धमकियाँ दी जा रही है। और नशे का ये कारोबार आप देखिए, छोटे छोटे बच्चे, स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे, वो स्मैक का, ड्रग्स का और ये चिट्टे का कारोबार कर रहे हैं। वो कारोबार कौन करा रहा है? पुलिस की मिली भगत के बिना ये काम नहीं हो सकता। और आज जब आप, आप इस टाइम आप सर्वे करना पूरे हनुमानगढ़ के अंदर, एक एक दुकान पे पर्ची सट्टा लिखने वाले लोग सरेआम बैठे हैं।
ये तो उस काल में भी होता था ये।
लेकिन लेकिन उस काल में नहीं होता था, उस काल में नहीं होता था। लेकिन दुर्भाग्य इस बात का है कि आज हनुमानगढ़ में हमारे कोई बड़े नेता, चाहे वो किसी भी पार्टी का हो, कोई बड़े नेता बोलने के लिए तैयार नहीं, कोई सच्ची बात करने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि सबको वोट चाहिए। और ये वोटों की राजनीति जो है वो इस समाज को और इस हनुमानगढ़ को गर्त में लेकर जा रही है। तो हनुमानगढ़ की जो जनता की मंशा है, देखिए मैंने पहले भी निवेदन किया और और भी बहुत लोगों ने बात करी है कि हनुमानगढ़ को जिला बनाने से लेकर हर क्षेत्र में अगर कोई काम हुआ है विकास का, वो गौरवपथ हो चाहे हमारे गाँव के, वो सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के राज में हुआ है। और इन लोगों ने सबसे पहले तो मेरे ये बात समझ में नहीं आती कि यहाँ के जो स्थानीय एम एल ए साहब हैं और यहाँ के जो चेयरमैन साहब हैं, एक तरफ तो चेयरमैन साहब विकास के बड़े बड़े दावे कर रहे हैं, दूसरी तरफ विधायक साहब कह रहे हैं कि साहब आप तो पूरे ज़मीन बेच दोगे। हम नहीं कह रहे, यहाँ का विधायक मौजूदा उसी पार्टी का विधायक कह रहा है कि आप तो ज़मीन बेच दोगे तो हमारे पास पीछे बचेगा क्या। तो ये जो इनका जो आपस में जो तालमेल की बात है कि जनता को ये समझ में तो आना चाहिए, क्योंकि हनुमानगढ़ नगर परिषद की सबसे बड़ी जो पूंजी है वो हमारी ये ज़मीन ही है।
क्या लगता है इस बार क्या रहेगा? जमीन बिक रही है,
ज़मीन बिक रही है,
हम्म, विकास भी हो रहे हैं,
ज़मीन बेच बिकने के बाद एक बात बताओ, अगर घर पे अपने घर की ज़मीन, प्लॉट, दुकानें बेच बेच के अपने अगर घर के अंदर हमारे गाड़ी लेके आएंगे, एल ई डी लेके आएंगे, जो उपभोग का सामान अगर लेके आएंगे तो वो कि, कितने दिन चलेगा?
तो अब क्या लगता है आपको हनुमानगढ़ में चेंज होगा ये?
हनुमानगढ़ में बिल्कुल परिवर्तन होना चाहिए। जो परंपरागत जो राजनीतिक ढांचा है, जो सिस्टम है, वो चेंज होना चाहिए, नया नेतृत्व आना चाहिए और जनता बिल्कुल मन बना चुकी है। आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी की सरकार पूर्ण बहुमत के साथ Rajasthan में बनेगी और जो कांग्रेस के राज में जो विकास रुक गया था हनुमानगढ़ विधानसभा का, वो फिर से विकास की गति पकड़ेगा। धन्यवाद।
तो इन्होंने कहा कि हनुमानगढ़ में कोई विकास नहीं हुए, महज वोटों की राजनीति ही की गई है। इनके उन्होंने कहा कि यहाँ की ज़मीनें बेच दी गई है और ज़मीन जो घर बे फूंक कर तमाशा देखने वाली बात है कि सारी ज़मीनें बेच दी गई है, जैसा कि इन्होंने आरोप लगाया है। आप बताएं मनोज जी, हनुमानगढ़ विधानसभा में क्या काम हुए हैं और क्या नहीं हुए?
हनुमानगढ़ विधानसभा के अंदर मैं बता दूं आपको, ऐसा कोई काम नहीं है जो बाकी रहा हो। चाहे मैं मेडिकल कॉलेज की बात करूं, मैं नर्सिंग कॉलेज की बात करूं, नहीं वो सेंट्रल गवर्नमेंट उसका कुछ हिस्सा राज्य सरकार का भी है।
वो कह रहे हैं मेडिकल कॉलेज के अंदर लाए हैं।
अगर मेडिकल कॉलेज ये कहते हैं केंद्र सरकार की बात है, तो तीन जिले इन्होंने क्यों छोड़े? अब Rajasthan सरकार जो है अभी घोषणा की है तो प्रतापगढ़ है, राजसमंद है और एक शायद ब्यावर में अंदर तीन जिलों में घोषणा की है, वो इन्होंने की है।
Rajasthan सरकार ने भी बजट के अंदर घोषणा की है।
और ये कह रहे हैं कि विधायक जी सोए रहते हैं।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, विधायक जी बिल्कुल जागरूक है, तभी तो ये काम हो रहे हैं, ऐसी थोड़ी हो रहे हैं कोई। अब यूनिवर्सिटी आई है, वो वो क्या केंद्र सरकार की है? वो Rajasthan सरकार की है।
हम्म हम्म
नर्सिंग कॉलेज दिया है, वो Rajasthan सरकार ने दिया है।
हम्म जमीनें बेचने की बात कर रहे हैं।
ज़मीनें जब ये देश बेच दिया तो ज़मीनें कौन सी बात है बाकी रहेगी? पूरा पूरे पूरा जब देश बेच दिया, एल आई सी बेच दी और जो रेलवे इन्होंने बेच दिया, बी एस एन एल इन्होंने बेच दिया, क्या थोड़ा इन देश के लिए।
अच्छा, आप जमीनें बेचो। हम्म
जब से देश के अंदर आए हैं, महंगाई का रोना रो करके देश के अंदर आ गए, लेकिन आज महंगाई कहाँ पहुँची है?
स्पिनिंग मिल का मुद्दा बता रहे हैं कि स्पिनिंग मिल को शुरू नहीं।
स्पिनिंग मिल इन लोगों ने बंद की थी, जबकि हमारी जब चल अभी चालू करने की बात है तो अभी जल्दी इसके बारे में निर्णय हो जाएगा, चुनाव से पहले पहले इसका बिल्कुल निर्णय होगा।
हम्म तो चालू करते हैं आप। हम्म हम्म हम्म
ये चाहे पी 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 मोटर पर चलाए चाहे कैसे भी चलाए, ये बिल्कुल चलेगी।
क्या मानते दोबारा आएगी?
बिल्कुल कांग्रेस की सरकार बिल्कुल डेढ़ सौ सीटों से अधिक सीटें कांग्रेस लेकर के आएगी।
हम्म
इनके पास मुद्दा नहीं है, कांग्रेस कांग्रेस पार्टी ने जो जितना काम किया इनके पास मुद्दा नहीं है। भाजपा के पास क्या मुद्दा इनके पास बताओ? ये सत्ता में किस मुंह से लेकर के सत्ता में आएंगे?
हम्म
क्या देश में महंगाई इन्होंने बढ़ा दी, इसके मुद्दे पे आएंगे?
हम्म
क्या बेरोजगारी इन लोगों ने बढ़ाई, इस मुद्दे पे आएंगे?
हम्म
किस मुद्दे पे लेकर के आएंगे? मेरे को।
तो आरोप प्रत्यारोप है, ये कह रहे हैं कि भाजपा ने कुछ नहीं किया, ये कह रहे हैं कांग्रेस ने कुछ नहीं किया। आप बताएं जी, क्या कहना चाह रहे हैं?
मैं तो कहता हूँ इनको Rajasthan में एक ही मुद्दा ले बैठेगा, लॉ एंड ऑर्डर। आप ये देखिए कि ये Rajasthan बहुत पुराने समय से शांतिप्रिय धरती माना गया है, वीरों और फकीरों की धरती है ये। यहाँ आज यू पी से भागे हुए गुंडे, हरियाणा से भागे हुए गुंडे, पंजाब से भागे हुए गुंडे, सबकी शरणस्थली Rajasthan बना हुआ है। रोज़ गैंग गैंग वार होती है, रोज़ मर्डर होते हैं। Hanumangarh जैसे छोटे शहर में लोगों को रोज़ धमकियाँ आ रही हैं, फ़ोन आ रहे हैं, और मज़ेदार बात यह है कि वो पकड़े नहीं जा रहे, पता नहीं लग रहा अभी कौन है कौन नहीं है। रोज़ हमारे यहाँ एक, मैं कहता हूँ कि हमारी लाइफ लाइन जो डॉक्टर हैं, चिकित्सक हैं, उनको धमकियाँ दी जा रही है, तो कैसे काम करें? मैं एक एक निवेदन और कर दूँ कि ये Hanumangarh ऐसा क्षेत्र है, जब पंजाब में आतंकवाद बढ़ा तो यहाँ की शांति देखकर, यहाँ की सुरक्षा देखकर वहाँ से लोग, शांतिप्रिय लोग पलायन करके यहाँ आए, और आज स्थिति ये है कि Hanumangarh के नागरिक Hanumangarh छोड़ करके कहीं और जाना चाहते हैं।
हाँ जी। तो ये कह रहे हैं कि Hanumangarh के अंदर जो लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति है बहुत ही ख़राब हो चुकी है, धमकियां मिल रही है। जिस तरह से लॉरेंस गैंग के लोगों द्वारा यहाँ धमकियां मिली है, डॉक्टरों को मिली है, व्यापारियों को मिली है, तो उनके नज़रिए से कहना है कि पुलिस कोई काम नहीं कर रही है। और आरोप प्रत्यारोप तो चलते रहेंगे, लेकिन अब तो आने वाला वक्त बताएगा, जो वोट गिरेंगे उसके बाद में जो गिनती होगी उसके बाद पता चलेगा कि कांग्रेस रिपीट करती है या फिर सत्ता में भाजपा आती है। तो Hanumangarh विधानसभा से अब इतना ही, फिर मिलेंगे हम दूसरी किसी विधानसभा से। कैमरा पर्सन जाकिर के साथ गुलाम नबी, rajasthan tak, Hanumangarh.